Raika के जंगल, जिन्हें एनवायरमेंटलिस्ट lungs of Jammu कहते हैं, उन Raika के जंगलों में क्या Jammu Kashmir का हाई कोर्ट कॉम्प्लेक्स शिफ्ट होगा? वकीलों से वादा किया गया था कि ये हाई कोर्ट कॉम्प्लेक्स शिफ्ट नहीं होगा, लेकिन national board of wild life ने अक्टूबर 2020 को हाई कोर्ट का जुडिशल कॉम्प्लेक्स Raika में बनाने के लिए क्लियरेंस दे दी है। 40 हेक्टेयर की लैंड को लेकर Jammu Kashmir के Jammu Kashmir के लॉ डिपार्टमेंट ने अप्लाई किया था कि इस 40 हेक्टेयर पर हाई कोर्ट कॉम्प्लेक्स बनाने की इजाज़त दी जाए, क्लियरेंस दी जाए, और वो क्लियरेंस अब मिल चुकी है। यहाँ पर सवाल ये है कि क्या Jammu Kashmir का हाई कोर्ट कॉम्प्लेक्स जानीपुर से Raika शिफ्ट किया जाएगा और Jammu में जहाँ ऑलरेडी कंक्रीट का जंगल बन चुका है, फॉरेस्ट जो है तबाह होने की कगार पर हैं, कहीं तवी में इंक्रोचमेंट हो रही है, कहीं पर डेवलपमेंट के नाम पर जंगलों को काटा जा रहा है, वहाँ पर क्या सरकार ने भी ये डिसाइड कर लिया है कि हमें बिल्डिंग्स पसंद है, पेड़ नहीं? I have with me Satyam Arora, law graduate, जिन्होंने इस Raika के मामले को पहले नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल में उठाया और उसके बाद ये सुप्रीम कोर्ट जा पहुंचे। Satyam, I like to understand from you कि आपने नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल में ये मामला उठाया, इस टाइम पर नेशनल वाइल्ड लाइफ बोर्ड ने Raika प्रोजेक्ट के लिए क्लियरेंस दे दी है और क्लियरेंस भी अक्टूबर 2020 में दी है। अब जो है सीधा वहाँ पर जो है प्रोजेक्ट शुरू होना है, तो how do you see this?
देखो, हम पहले जब हमें पता चला कि ये प्रोजेक्ट जो है सैंक्शन हुआ है तो एनजीटी को अप्रोच किया। एनजीटी में हमने एक एप्लीकेशन फ़ाइल की थी, जो एप्लीकेशन में पीसीसीएफ से रिपोर्ट मंगवाई गई थी Jammu Kashmir. तो पीसीसीएफ ने रिपोर्ट सबमिट की थी। वो रिपोर्ट की कॉपी आपके पास भी, अगर आप उसको पढ़ेंगे तो आप ये चीज़ देखेंगे कि वो रिपोर्ट जो है इट इज़ फ्लॉड। वह एक मैं आपको सबसे पहले बताऊंगा कि हमारे क्या पॉइंट्स थे जिन पॉइंट्स पे हमने अपना केस जो है कंटेस्ट किया था। वो ये थे कि Jammu Kashmir का जो फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट है वो कहता है कि नॉन फॉरेस्ट पर्पसेस के लिए पाँच हेक्टेयर से ज़्यादा लैंड नहीं दी जाएगी, जबकि उस प्रोजेक्ट में फोर्टी पॉइंट समथिंग हेक्टेयर्स जो है लैंड सैंक्शन की गई थी। दूसरा ये है कि हमने वहाँ पे ये चीज़ कंटेस्ट की थी कि ये एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का हिस्सा है, तो अगर इसको काटा जाएगा, ये प्रोजेक्ट सैंक्शन होगा, तो इससे Jammu को भी इफेक्ट पड़ेगा और नेचुरली वाइल्ड लाइफ को भी बहुत ज़्यादा एडवर्सली इफेक्ट पड़ेगा इसको। तो हम एनजीटी में गए, एनजीटी में पीसीसीएफ की रिपोर्ट मंगवाई, हमारा केस लिस्ट हुआ था, बट अनफॉर्चुनेटली हम अपीयर नहीं हो पाए, जिसकी वजह से हमारा केस जो है डिसमिस कर दिया गया। एनजीटी ने ये फाइंडिंग की थी कि जो Jammu Kashmir गवर्नमेंट है उन्होंने ये प्रोजेक्ट सैंक्शन करने में पूरा law in accordance to law जो है पूरा फॉलो किया, जबकि एनजीटी ने पीसीसीएफ की ही रिपोर्ट को सही तरीके से स्क्रूटनाइज नहीं किया। उसके बाद हमने रिव्यू पिटीशन भी फाइल की एनजीटी के सामने, बट वो भी डिसमिस हो गई। एट लास्ट हम लोग एसएलपी फाइल करने के लिए सुप्रीम कोर्ट चले गए। हमने सुप्रीम कोर्ट के सामने एसएलपी फाइल की और वो केस लिस्ट हुआ। अनफॉर्चुनेटली we lost it.
वहाँ पे भी वो केस डिसमिस हो गया।
वहाँ पे भी
आपने क्या ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं इस प्रोजेक्ट के रिलेटेड उठाए थे कि प्रपोजल में क्या था, क्या एक्चुअली होने जा रहा है और क्या पॉइंट्स हैं जिनमें आपने कोर्ट पे आर्ग्यू किया और रिस्पॉन्स में आपको क्या मिला कि दूसरी तरफ से भी आर्ग्यूमेंट हुई होगी, उन्होंने अपनी सफाई में क्या कुछ कहा?
गवर्नमेंट की तरफ से तो उस दिन कोई अपीयर नहीं हुआ था, क्योंकि नोटिस होता है उसके बाद ही अपीयर होते हैं। हमारे ये पॉइंट्स थे, सबसे पहले मैंने आपको बता दिया कि जो एक्ट जो उसको एम्पावर करता है वो कहता है कि फाइव हेक्टर से ज़्यादा नॉन फॉरेस्ट पर्पसेस के लिए आप नहीं कर सकते। आप फोर्टी कर रहे हो, एडमिटेडली आपने खुद अपनी रिपोर्ट में कहा है कि हम फोर्टी हेक्टर्स लैंड दे रहे हैं। इंटेंड में आपने जजेस के लिए बंगलोज़ हैं, रेजिडेंशियल पर्पसेस के लिए बिल्डिंग्स जो हैं आपने उसको सैंक्शन किया, और वही उठा के आप जो है वाइल्ड लाइफ बोर्ड भी जो है उसको अकॉर्ड कर रही है सैंक्शन। इट मीन्स कि वो एक तरफ से टर्म्स एंड कंडीशंस में कह रही है कि हम रेजिडेंशियल पर्पसेस के लिए लैंड नहीं देंगे, दूसरी तरफ से वो पूरा का पूरा प्रोजेक्ट ही जो है अकॉर्ड कर रही है। ना उन्होंने मॉडिफिकेशन के लिए कहा उस प्रोजेक्ट में, ना उन्होंने कुछ रेक्टिफिकेशन के लिए कहा। तो हमारे ये पॉइंट्स भी थे।
साथ साथ ही में जो नेशनल वाइल्ड लाइफ बोर्ड ने अब क्लियरेंस दी है, मैं पढ़ रही थी कि जो एप्लीकेशन लॉ डिपार्टमेंट ने फिलअप की है उसमें ये कहा गया है कि डिस्प्लेसमेंट नहीं होगी, उसमें ये कहा गया है कि एनवायरमेंटल क्लियरेंस जिस एक्ट के तहत होनी चाहिए उस क्लियरेंस की ज़रूरत नहीं है, और साथ ही में ये भी कहा है कि कोर्ट ऑफ लॉ में कोई मामला पेंडिंग नहीं है।
हम्म।
क्या ये तीनों पॉइंट्स एक्यूरेटली फिल किए गए हैं, आपको क्या लगता है?
नहीं, ये एक्यूरेट नहीं है। देखिए, गवर्नमेंट का स्टार्टिंग से जो स्टैंड था Raika को लेके, वो एक, एक आप ये भी देख सकते हैं कि गवर्नमेंट ज़िद पे थी। उनको था कि हमने ये जगह देख ली, हमें यहाँ बनाना ही बनाना है, बाय हुक और by crook, by all means हमें यहाँ पे बनाना ही बनाना है। तो वो जो जैसा वो कह रहे हैं कि वहाँ पे जो है कि जो वहाँ के इनहेबिटेंट्स हैं उनको कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा उस चीज़ से, वो सरासर झूठ है। गवर्नमेंट ने अपनी पीसीसीएफ के पीसीसीएफ ने जो रिपोर्ट सबमिट किया उसमें उन्होंने खुद ये चीज़ नहीं बताई है कि वहाँ पे इनहेबिटेंट्स रहते हैं। वहाँ पे उन्होंने ये चीज़ नहीं बताई है कि वहाँ पे घर बने हुए हैं, क्योंकि अगर वो ये चीज़ बताते तो रिट्रोस्पेक्टिवली वो अकाउंटेबल हो जाते कि भाई आपने फॉरेस्ट लैंड को इंक्रोच ही क्यों होने दिया और कैसे होने दिया। तो ये सब जो चीज़ें जितनी भी आप देखो, रिपोर्ट भी अगर आप स्क्रूटनाइज करोगे, पब्लिक डोमेन में भी अगर आप उसको देखोगे तो जो है वो everything is flawed, this project is all in all flawed. और हम्म,
आप इस प्रोजेक्ट को लेकर लड़ाई लड़ रहे थे कि Raika में ये जो है हाई कोर्ट कॉम्प्लेक्स शिफ्ट नहीं होना चाहिए, क्या आपने जम्मू की सिविल सोसाइटी में एडवोकेट्स को किसी को अप्रोच किया, जानने की कोशिश की कि क्या वो आपकी मदद करेंगे और किस तरह का रिस्पॉन्स आपको मिला?
बिल्कुल। देखो, ऑनेस्टली हमने अप्रोच करने की कोशिश की और हमें भी अप्रोच किया गया, बट जब हेल्प की बारी आई तो किसी ने हमारी हेल्प नहीं की। ये मैं ऑनेस्टली एक बताऊंगा कि किसी ने हेल्प नहीं की, सबने कहा ठीक है हम आपके साथ हैं, हम ये हैं वो हैं, बट किसी ने भी हेल्प नहीं की। हमने खुद से वो लड़ाई लड़ी, दिल्ली तक गए, सब रिसोर्सेज सब कुछ किया, क्योंकि हमारा एक ही एम था, हमें कोई इसमें पॉलिटिकल बेनिफिट नहीं लेना था, जो कि बहुत लोगों ने लेने की कोशिश की। ना हमारा किसी कम्युनिटी को टारगेट करने का मकसद था, हमारा ये था कि हमने Raika को बचाना ही बचाना है। तो इसलिए हेल्प किसी ने नहीं की, अगर <laughs> ऑनेस्टली आपको बताया जाए तो।
मेरे साथ हैं क्लाइमेट फ्रंट जम्मू के प्रेसिडेंट आदित्य। आदित्य, मुझे ये बताएं कि आप और आपकी ऑर्गेनाइजेशन Raika forest के लिए क्या करने जा रही है?
फोर्टीन फेब को हमने इवेंट प्लान किया है, जिसमें हमने कुछ चीज़ें प्लान की, जैसे open mics, parades and local awareness Raika के रिलेटेड कि जम्मू में जैसे इन्वायरमेंटल क्लियरेंस धड़ल्ले से हो रही हैं हर जगह, उसके ऊपर हमने Raika को फ्रंट फेस रख के हम बाकी सारे इश्यूज़ की बात करेंगे। एंड फोर्टीन को हम ये इवेंट हमने इसलिए प्लान किया क्योंकि एक साल से हम देख रहे थे कि जितने Raika के लिए केसेस हुए, जो भी एक्टिविटीज़ हुई, सब फ़िलहाल के लिए फ़िलहाल अभी फेल चल रही थी। सो हमने सोचा कि हम एक बच्चों के लेवल पे फ़िलहाल बचा नहीं पाएंगे, जो कि ट्रुथ है, सबको रियलाइज़ है ये। तो हमने क्या सोचा, अगर भाई आखिरी साल है हमारा Raika के साथ, so let's celebrate our Valentines, last Valentines with Raika. So हमने एक कॉन्सेप्ट रख लिया कि बचा नहीं सकते तो आखिरी उनकी सांसें उनके साथ बितानी है हमने, कि उनको जितना हम प्यार दे सकते हैं ना, कि हमने अपनी तरफ से सब कोशिश की, बट जिनका काम था उन्होंने कुछ नहीं किया। मतलब एक काइंड ऑफ हम एक मैसेज डिलीवर करना चाहते हैं पूरे जम्मू को कि बचाना शुरू करो पेड़, बहुत ज़रूरी हैं, ये बाकी मसलों से कुछ होगा नहीं, बट जितना इम्पोर्टेंट ये इशू है सबको समझना पड़ेगा। साथ में हम बोलेंगे कि फोर्टीन फेब को हमारी परेड होगी Raika के लिए, प्लस वर्कशॉप्स होंगी उसमें काफ़ी, हम काफ़ी कुछ उसमें बताएंगे, सो पार्टिसिपेट करें उसमें। एंड
Raika के बारे में समझूंगी कि आपने Raika विज़िट किया होगा, Raika में जब आपने विज़िट किया क्या कुछ वहाँ पर देखने को मिला?
yes, I saw a completely different story there कि मतलब वहाँ पे इनहेबिटेंट्स हैं, एक्चुअली एग्जिस्ट करते हैं, एंड, uh, जहाँ जितनी हमें इन्फॉर्मेशन मिली थी तो सेवेंटी टू एट्टी घर हैं वहाँ पे फ़िलहाल जो इंक्रोच्ड एरिया में आ रहे हैं। बट वो मैटर भी है कि वो पक्के घर नहीं हैं, वो मैक्सिमम जितने आप घर देखोगे ना वहाँ पे फार्मिंग बंदे हैं कि आपकी गाय भैंसें पाली हुई हैं उन्होंने, वहाँ पे सिर्फ फार्मिंग के वाले हैं और कोई पक्का मकान फ़िलहाल बना नहीं है। एंड इंक्लूडिंग दैट जिस लैंड में ये बात कर रहे हैं ना उसमें एक 87 कनाल्स का आपका ग्रेवयार्ड भी आ रहा है। सो काफ़ी कुछ है इसमें, मतलब जो कागज़ों पे स्टोरी है और जो रियलिटी में स्टोरी है, बहुत बहुत डिफरेंस है उसमें फ़िलहाल।
मेरे साथ हैं क्लाइमेट फ्रंट इंडिया के फाउंडर अनमोल ओरी। अनमोल, Raika में जिस तरीके से फॉरेस्ट की क्लियरेंस एक दो दिन में ही मिल गई, how do you see this?
I, I see it as a huge blunder because people are not thinking that far कि यार आगे जाके क्या होगा। हम लोगों को, अ, काफ़ी एक डेढ़ साल से डेवलपमेंट की बात की गई है और उस डेवलपमेंट को पुश करने के लिए काफ़ी सारे सैक्रिफाइसेस किए हैं जो अभी लोगों को दिख नहीं रहे हैं, लेकिन ये environment उनमें से एक सबसे बड़ा सैक्रिफाइस है जो जम्मू को कुछ ईयर्स में ही समझ आएगा, जब ये जंगल हमारे आसपास के सारे कट जाएंगे, जब हम लोग डेवलपमेंट के पीछे इतना ज़्यादा भागेंगे जैसे बाकी सिटीज़ बाकी बड़ी सिटीज़ भागी हैं, और फिर हम लोग काला धुआं देखेंगे जब यहाँ आसपास, तो then will realise कि ये किस लेवल पे हम लोगों ने डिस्ट्रक्शन कर दी। That is why अभी क्लाइमेट फ्रंट जैसी ऑर्गेनाइजेशंस एंड कुछ लोग और भी हैं जम्मू में जो ऐसे इश्यूज़ को हाईलाइट करने की कोशिश कर रहे हैं। We have to understand कि अगर गवर्नमेंट किसी चीज़ पे पुश कर रही है दैट मीन्स उनका अपना कुछ एजेंडा है इस चीज़ को लेके। But humans as humans and citizens of J&K हमारे को ये चीज़ ध्यान रखनी चाहिए दैट हमने पूरी ज़िंदगी काटनी है यहाँ पे। हम लोगों को समझना होगा दैट बिना ट्रीज़ के, बिना एक J&K is an Himalayan state, eco sensitive zone, अगर हम लोग इस तरीके से करते रहेंगे तो नेचुरल डिजास्टर्स होने के आशंका, उनके उनकी प्रोबेबिलिटीज़ बढ़ सकती हैं, which would create huge problems for the state as well as for for the whole country in the future.
इस टाइम पर Jammu Kashmir में देखें, जम्मू शहर में स्पेसिफिकली जंगलों में एंक्रोचमेंट हुई हुई है, उसके अलावा तवी में भी लोगों ने कंक्रीट पहुंचा दिया है, अपने घर बना लिए हैं। ऐसी सिचुएशन में जो एग्जिस्टिंग फॉरेस्ट हैं, एक Raika का मामला है, उसके अलावा बन टोल प्लाजा है, उज रिवर है, इन सारे एरियाज़ में पेड़ों को काटने से पहले एक दो बार सोचा भी नहीं जा रहा। तो क्या लगता है कि कहाँ पर यहाँ पर फॉल्ट सिविल सोसाइटी का भी है कि इतनी अवेयरनेस नहीं है कि हम सवाल पूछ सकें कि ये सारे पेड़ जो आप काटने जा रहे हो, आने वाली जनरेशन सांस कैसे लेंगी?
मैं इस चीज़ में सिविल सोसाइटी का इतना बड़ा फॉल्ट नहीं दूंगा personally, because I tell you, अगर हम लोग देखें जो पुराना स्ट्रक्चर था J&K का, जब J&K स्टेट थी, तब काफ़ी सारी चीज़ें चेंज, काफ़ी सारी डिफरेंसेस थे अभी को लेके, खासकर environment क्लियरेंसेस को लेके। अगर हम देखें तब से लेके अब तक जब से चेंजेस आए हैं तो एक पैटर्न दिखता है हमें जिसमें environment क्लियरेंसेस को पुश किया गया है। It's like environment को सोचा भी नहीं गया है, जबकि J&K is an Himalayan state. अगर हिमाचल प्रदेश में environment is big issue तो J&K में भी होना चाहिए when it comes to policy making और डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़, बट यहाँ पे वो चीज़ नहीं हो रही है। So there is clear intent कि डेवलपमेंट को दिखाया जाए, बट वो डेवलपमेंट कितनी सस्टेनेबल है यहाँ के लोगों के लिए and as well as country के लिए, इस चीज़ पे ना कोई लॉन्ग टर्म पॉलिसी है, ना कोई लॉन्ग टर्म थिंकिंग है, विजन है। सिविल सोसाइटी का ये uh, इसलिए मैं फॉल्ट नहीं मानता because civil society को ये प्रॉब्लम्स पहले फेस करनी ही नहीं पड़ी। पहले इतने बड़े लेवल पे, इतने बड़े स्केल पे इतने सारी क्लियरेंसेज नहीं आती थी। सो ये इन्वायरमेंटल इश्यूज Jammu Kashmir में बहुत ही रेयर होते थे। इस वजह से अब फोकस environment पे इसलिए आ गया है क्योंकि अब एकदम से जब इतना ज़्यादा रश किए जा रहे हैं प्रोजेक्ट्स, इतने ज़्यादा डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं और उन पे ओवरसाइट की कमी है। We have to understand that Jammu में जितने भी क्लियरेंसेज हैं वो इस लेवल पे एक्सपीडाइट की जा रही हैं जो अभी तक अनप्रेसिडेंटेड है। मैंने नहीं देखा कि environment क्लियरेंसेज ऐसे ही हो, मतलब it is like formality के लिए ही environment क्लियरेंस रखी गई है गवर्नमेंट ने, और वो एक्चुअल में रेगुलेशंस को फॉलो नहीं कर रहे हैं।
सरकार से जब सवाल पूछा जाता है कि फॉरेस्ट को क्यों काटा जा रहा है तो अक्सर जवाब ये मिलता है कि कंपनसेटरी अफॉरेस्टेशन हो जाएगी, यानी कि किसी और जगह पर हम जो है पेड़ लगा देंगे तो उतना नुकसान नहीं होगा, will be able to balance it out. लेकिन जहाँ पर हमने फॉरेस्टर्स से बात की, उनका ये कहना था कि जंगल, जब आप नेचुरल फॉरेस्ट को डिस्ट्रॉय करते हैं, you can never replicate it. आप नया पेड़ लगा सकते हैं, हो सकता है वो पेड़ सर्वाइव करें, हो सकता है वो पेड़ सर्वाइव ना करें। ऐसे में जहाँ फोकस ये होना चाहिए, जहाँ पर आपके पास बैरन लैंड है या जहाँ पर आपके पास एंक्रोच्ड लैंड है, वहाँ पर अगर आप ये प्रोजेक्ट्स बनाएं भी तो मुझे नहीं लगता कि आम आदमी का या किसी को भी इस मामले में दिक्कत होगी। लेकिन आपको साइट वो पसंद है कि जहाँ पर आपके जो है पेड़ कटने हैं, आपको साइट वही पसंद है और आप मतलब डट गए हैं कि वहीं पर बनाना है?
देखो, जंगल जो है वो एक रिसोर्स है ह्यूमंस के लिए भी एंड अर्थ के लिए भी। It is like human resource है, वैसे जंगल, फॉरेस्ट इज अ रिसोर्स। अब फॉरेस्ट अगर हम लोग, I, I first of all want to say कि बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है, बिकॉज ये बहुत ही डीप क्वेश्चन है। It is not just about J&K, it is about the whole world. हम लोगों को समझना पड़ेगा फॉरेस्ट की वैल्यू। अगर हम लोग फॉरेस्ट काटते हैं और उसकी जगह दूसरा फॉरेस्ट लगाते हैं, वो फॉरेस्ट की देख रेख किस तरीके से हो रही है, जो नया फॉरेस्ट है उसमें, अ, उसमें डिस्क्रिपेंसीज होती हैं। Then we have to understand that एक फॉरेस्ट को उगने में कितना टाइम लगता है, उसको, उसको बड़ा होने में कितना टाइम लगता है और उस फॉरेस्ट को कितना टाइम लगेगा। तो वहाँ पे भी कॉम्पनसेशन कुछ नहीं, अ, अ, मतलब एक तरीके से उस चीज़ को भी, अ, ध्यान में नहीं रखा गया है। देन अभी अभी सुप्रीम कोर्ट ने ये एक, अ, जजमेंट दी है जिसमें उन्होंने बताया 75,400 rupees is cost of one big tree, and ये कॉस्ट मल्टीप्लाई कर सकते हैं हम लोग उसके एज की, जितनी उसकी एज है एक ट्री की। अब आप इमेजिन करो, अगर इस कॉस्ट के हिसाब से ही हम चले सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट के हिसाब से, तो जितने पेड़ अभी Raika में कट रहे हैं या बन टोल प्लाजा में कटेंगे, उस हिसाब से अगर वो कॉम्पनसेटरी एफॉरेस्टेशन कर भी रहे तो हम लोग मान सकते हैं कि वो कॉम्पनसेशन एक्चुअल है। आई डोंट थिंक ये, ये बहुत ही वेग आइडिया है कि मैं यहाँ से पेड़ काटता हूँ और दूसरा वहाँ पे लगा लेता हूँ। ये बच्चों का आइडिया है जो आई थिंक बड़े लोगों के लिए it should not make sense. And जब गवर्नमेंट ऐसी बातें करती है, खासकर जब उन्होंने पेरिस एग्रीमेंट पे इतनी बड़ी-बड़ी बातें, इतने बड़े-बड़े क्लेम्स दिए हों, जब उन्होंने इंटरनेशनल लेवल पे बोला हो हम environment के लिए ये करेंगे वो करेंगे, और फिर वो ऐसी चीज़ों को प्रमोट करती है इंटरनली, तो I think they are misleading us. I think, uh, they are not, they are not actually serious about environment. And ये चीज़ पूरी साफ हो जाती है इस तरीके से कि union minister of heavy industries is also the union minister of environment. अब अगर ये दोनों मिनिस्टर सेम है तो आप भी जर्नलिस्ट हैं एंड मैं भी इतना समझदार हूँ कि मुझे पता है कि क्यों एक दोनों अपोजिंग इंडस्ट्रीज़ का एक ही बंदा रखा जाता है, सो दैट ईजीली हम लोग बाईपास कर सके environment क्लियरेंसेस को। So that, that is my idea about compensatory afforestation. बहुत ही वेग और बहुत ही बच्चों वाला ये आइडिया लगता है मुझे।
वाइल्ड लाइफ की क्लियरेंस मिल चुकी है, अब केवल काम स्टार्ट होना है। ऑलरेडी Raika के उन जंगलों में बोर्ड लग चुके हैं, लेकिन जो Jammu Kashmir high court complex Janipur में है, जो ऑलरेडी बिल्डिंग खड़ी है, उसका क्या होगा? वहीं दूसरा सवाल ये भी बनता है कि उसके एक्सपेंशन के लिए ऑलरेडी एक प्रोजेक्ट चल रहा है और वकील भी यही एक्सपेक्ट कर रहे थे कि अब उन्हें मूव नहीं करना पड़ेगा। जम्मू की सिविल सोसाइटी जो जिस समय ये इशू बना था, उन्होंने भी बढ़ चढ़ कर ये कहा था कि Raika के जंगलों को तबाह होने नहीं दिया जाना चाहिए। आपने सुन ही लिया कि वो वकील जो इस Raika के मामले को लेकर एनजीटी गए, जो इस Raika के मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट गए, उनका क्या कहना था। क्या कारण है कि इतना हश-हश मैनर में और इतने तेज़ी के साथ कोशिश अभी भी की जा रही है कि हाई कोर्ट कॉम्प्लेक्स जो है Jammu Kashmir का, उसे Raika शिफ्ट किया जाए? क्या मामला सच में हाई कोर्ट कॉम्प्लेक्स शिफ्ट करने का है या फिर इस पूरे प्रोजेक्ट का फ़ायदा किसी और को है?